Welcome back guys, स्वागत है आपको एक बार फिर से MSc maths classes के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, tansar analysis जो कि MSc maths previous year का पेपर है के बारे में अपन पढ़ रहे थे, आज अपन उसकी एक नेक्स्ट क्लास जो है उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है साथियों, तो क्वेश्चन जो है वो कुछ हमारा इस तरीके से है। Calculate the Christoffel symbols corresponding to the matrix ds square equal to dx square plus g x की power 1 x square d x square की होल स्क्वायर, जहाँ पर g क्या है, is a function of x1 and x2 है। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि ये question exam point of view से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 2008 में, उसके बाद 15 में, उसके बाद 17 में आपसे पूछा जा चुका है। ठीक है, इसको करते हैं सॉल्व अपन। ठीक है, थोड़ी सी बैकग्राउंड की जो वॉइस है उसमें डीजे वीजे की आवाज़ आ सकती है, पास ही में शादी है तो अपन उसको मना भी नहीं कर सकते, इंजॉयमेंट होना चाहिए शादियों में, बट अपने लिए क्लास भी ज़्यादा ज़रूरी थी, इसलिए क्लास जो रिकॉर्ड की जा रही है। देखिए, आप ये जो इक्वेशन देख रहे हैं इसको देखने से आपको पता चल रहा होगा कि ये एक टू डायमेंशनल प्रॉब्लम है। क्या है? It is a two dimensional problem. Okay, तो ये क्या है, एक टू डायमेंशनल प्रॉब्लम है। ठीक है, जहाँ पर अगर अपन एज ए मैट्रिक्स अगर इसकी कंपैरिजन करें तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा G11 की वैल्यू 1 मिलेगी, G22 की वैल्यू जो है वो हमारे पास Gx1 और x2 है, सॉरी x square है। उसी प्रकार G12 की वैल्यू की अगर कंपेयर करें तो वो 0 है और G21 की जो वैल्यू है वो भी क्या होगी, 1। तो टू डायमेंशनल, इसका मतलब यहाँ पर कहीं G11, G12, G21 and G22 आपको यहाँ पर मिलने वाला है एज ए मैट्रिक्स में देखूँ तो, है ना। ओके, सो गाइज यहाँ पर बात की इसने क्रिस्टोफेल सिंबल्स के बारे में। तो क्रिस्टोफेल सिंबल्स की डेफिनेशंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर हम क्या करेंगे, क्रिस्टोफेल सिंबल्स की डेफिनेशन जब आप पढ़ते हैं तो आप उसमें पाते हैं कि आपके पास वहाँ पर दो प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ओके, जिसे अपन पहली प्रॉपर्टीज़ को बोलते हैं kind of first kind. Okay, तो फर्स्ट काइंड में हम क्या करेंगे, यूजिंग क्रिस्टोफेल सिंबल्स डेफिनेशंस।
Christoffel symbols की डेफिनेशंस क्या होती है फर्स्ट काइंड के अकॉर्डिंग, आई जे के, और ये मैट्रिक्स है तो इसको मैट्रिक्स के रूप में दिखाना, ना कि कोष्टक लगाना है। Okay, equal to half of del G I k upon del x की power j plus del G I k upon del x की पावर, सॉरी यहाँ पर ये जे है तो यहाँ पर आई होगा, minus del G I j upon del x की पावर के। ये होती है हमारी क्रिस्टोफल सिंबल्स की डेफिनेशंस। तो यहाँ पर हमारे पास दो तीन केस बनेंगे, इसमें से जो पहला केस है वो क्या है, if I equal to j equal to k, यानी कि तीनों ही कंडीशंस में हमारे जो सिंबल्स हैं वो अगर इक्वल होंगे तब क्रिस्टोफल सिंबल्स की डेफिनेशंस में रखते हैं। चाहो तो आप आई रख लो, चाहो तो जे रख लो, चाहो तो के रख लो, आपकी इच्छा है। यहाँ पर मैं आई रख के चल रहा हूँ, ठीक है। सभी जगह यहाँ पर मैंने क्या रख दिया, आई रख दिया, क्योंकि इक्वल्स हैं। यहाँ पर भी आप जहाँ जे और के है वहाँ पर आपको आई आई रखना है, ठीक है। तो जैसे आप आई आई रखोगे तो इसमें आपके पास क्या होगा, डेल एक्स की पावर आयोटा बचेगा, क्योंकि यहाँ पर अगर आप रखोगे तो ये फंक्शन प्लस और माइनस का होने की वजह से कट जाएगा। आपको रखना है खुद से, ऐसे नहीं है कि मैं बता रहा हूँ और आप लिख रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। आपको रख के देखना है क्या वास्तव में यही बचता है। तो यहाँ से अगर अपन इसकी मैट्रिक्स में के अकॉर्डिंग अगर कंपेयर करें तो आई और आई की वैल्यू 1 हो जाएगी सिंपली सभी की, 0 22 2 इक्वल टू 1/2। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, del g upon del x square, ठीक है। केस सेकंड में क्या कंडीशन रखेंगे, I equal to जे, लेकिन जे जो है वो not equal to के, ठीक है। तो वापस से यही कंडीशन क्रिस्टोफल सिंबल्स की जो डेफिनेशन है यहाँ पर ऊपर आपको दिख रही है, इसमें आपको रखना है। I equal to तो आप जे रख सकते हैं, लेकिन जे इक्वल टू के नहीं रखना है। इसको सॉल्व करोगे तब आपके पास क्या मिलेगा, कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। और आप इसको सोल्व करोगे तो फंक्शन जो है वो कुछ कट जाएंगे, कुछ बच जाएंगे, और आपके पास बचेगा del G I I upon del x की पावर के, ठीक है। तो यहाँ से क्या मिलेगा हमें, अगर मैट्रिक्स के अकॉर्डिंग कंपेयर करें तो 1 1 2, के की वैल्यू आपको 2 रखनी है, 0 आई आई की वैल्यू, ठीक है, equal to -1/2 del g upon del x की पावर 1, ठीक है। यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान रखना है।
केस थर्ड क्या होगा हमारा, कोई ये केस थर्ड होगा। केस थर्ड में हमें रखना है कि I equal to तो हम k ले सकते हैं, लेकिन k जो है वो not equal to j है। तो उस कंडीशंस में अगर मैं christoffel symbols की डेफिनेशंस में अगर ये वैल्यूज पुट करता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, I j and k, k equal to तो आई रख सकते हैं, तो आई रखा इक्वल टू वैल्यूज रखोगे तो आपके पास सिर्फ ये बचेगा del G I I upon del x की पावर, ये पावर में है जे, ओके, यहाँ पे जे पावर में है। सिंपली अगर इसमें वैल्यू पुट करें अकॉर्डिंग टू our definition तो हमें क्या मिलेगा, equal to half of del G upon del x one, ठीक है। केस फोर्थ क्या होगा हमारा कि अगर I not equal to j and not equal to k, ठीक है, तो उस कंडीशंस में जो हमारे डेफिनेशन जो डेमिनेशनल होगी उसमें कोई भी स्पेस जो अवेलेबल नहीं होगा। Then radiant in two dimensional space, okay. Case fourth हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम क्या करेंगे, christoffel symbols की जो सेकंड काइंड है उसको काम में लेंगे, ठीक है, सेकंड काइंड। तो सेकंड काइंड की डेफिनेशन से हम क्या लिखेंगे इसको, G I I equal to, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, 1 अपॉन जी आई आई, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो समेशन होगा वो ओवर आई के लिए होगा, नहीं होगा सॉरी, ठीक है, ओवर आई। तो सेकंड काइंड के अकॉर्डिंग जो डेफिनेशन हमारे christoffel symbols की डेफिनेशन होती है वो क्या होती है, we know that. Definition यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, I I j equal to G I k I j and k, ठीक है। बट हमें क्या पता है, हमें ये पता है कि जी आई जे ये पावर में रहेगा, G I j equal to 0। क्यों? क्योंकि आई जो है वो not equal to जे है, ठीक है। तो इस कंडीशन में हमारा जो रिलेशन होगा उसे कुछ हम इस तरीके से लिख सकते हैं, L I J equal to G I L L, यहाँ पर एल ही रहेंगे दोनों। ओके, जो रिलेशन हमारा बनेगा उसको, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर देखना एक बार, I not equal to J है तो हमारा जो रिलेशन होगा हम उसको इस तरीके से लिखेंगे। Now the relation written as k tends to L, ठीक है, जहाँ पर के था ना वहाँ पर हमने एल रखा है, क्या रखा है, एल। मैट्रिक्स को यहाँ पर काम में लें तो हमें क्या मिलेगा, ओके थोड़ा जल्दी करते हैं क्वेश्चन के लिए। 1 1 2 equal to 0 2 2 1 2, ठीक है। ये जो वैल्यू है ये हमारी आएगी g की पावर 22 की, ठीक है, किसकी आएगी, g की पावर 22 की। और यहाँ से अगर मैं वैल्यू रखूँ तो ये यहाँ ऊपर जाएगा और ये नीचे होगा, तो 2 equal to 1 upon 2 g del g upon del x की पावर 1। दूसरी कंडीशन में हम क्या रख सकते हैं, वैल्यू को कुछ इस तरीके से दिखा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये वैल्यू बनेगी G11 की, 22 1 equal to minus 1 upon del g, del g नहीं 2g और del g upon del x 1, 2 1 1 equal to 0 2 2 और 2। ये 2 2 अलग नहीं है, ये मतलब साथ ही हैं एक तरीके से। आई जे और के की वैल्यू में रखें तो 2 2 इस तरीके से होंगे। Okay, equal to 1 upon 2 g del g upon del x square, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें हमारी जो काइंड है वो क्या बताना है, सोल्व करके बताना है। तो मुझे उम्मीद है ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो साथियों हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या होगा, वो है कि surface of a sphere is a two dimensional Riemannian space. एक स्फीयर है गोला, उसमें कोई टू डायमेंशनल का सरफेस है जो रेमिनन स्पेस है, तो हमें क्रिस्टोफेल सिंबल्स जो है उनको बता देना है, ठीक है साथियों। 2010 और 12 में पूछा गया है, यहाँ पर लिख देता हूँ 10 में और 2012 में आपसे एग्जाम में पूछा जा चुका है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है इस साल के लिए भी इम्पोर्टेंट हो। तो सेम हमने जैसे पीछे वाले क्वेश्चन में किया था वैसा ही यहाँ पर करेंगे। हमें क्या गिवन था, the matrix of surface The matrix of surface of a sphere is given by ds square equal to r square theta whole square plus r square sine square theta d phi whole square, where r equal to constant। ठीक है, ये होती है हमारी स्फीयर के लिए इक्वेशन। अगर हम इसकी एज ए मैट्रिक्स कंपेयर करें तो हमें G11 की जो वैल्यू है वो मिलेगी r square, G22 की वैल्यू मिलेगी r square sine square theta. यहाँ से अगर मैं बात करूँ G12 की वैल्यू और G21 की वैल्यू दोनों सेम होंगी 0। ठीक है, तो ये जो G11 है इसको कुछ इस तरीके से लिखें कि G की पावर 11, तो यहाँ से नीचे आएगा तो 1 अपॉन are square. इसी प्रकार अगर मैं इसको लिखूँ G की पावर 22 तो r square sine square theta. Okay, इनको भी लिखा जा सकता है, इनको क्या लिखा जा सकता है, g की power 12 equal to G21 0। Values क्या है इन सभी की, 0 यहाँ पर रहने वाली है। ओके, हमने अज्यूम किया लेट x की power 1 equal to theta and x square equal to 5 मान लिया। ठीक है, सेम यहाँ पर अपन क्या करेंगे, first kind of Christoffel symbols, first kind. ठीक है, क्रिस्टोफेल सिंबल्स की डेफिनेशंस के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर केस फर्स्ट लेंगे, जिसमें हमें i equal to j equal to k बताना होता है। अगर हम ये बताएंगे तो हमें क्या मिलेगा, I I and I equal to half of del G I I upon del x की पावर 1। ठीक है, जैसा हमने पिछले क्वेश्चन में किया सेम वैसे ही। Therefore I I and k equal to 1 upon 2, sorry equal to 0 2 2 and 2, और ये भी क्या हो जाएगा 0। केस सेकंड लेते हैं, ये केस फर्स्ट था हमारा कोई, अब केस सेकंड लेते हैं। केस सेकंड में हमने क्या लिया था कि i equal to तो j हो सकता है पर j not equal to k होगा। उस कंडीशंस में I I and k equal to -1 upon 2 del G I I upon del x की पावर k हमें मिला था। वैल्यूज को पुट करें, तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, वैल्यूज अगर अपन रखते हैं तो 11 2 इक्वल टू 0 और 22 1 equal to minus r square sine theta और डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो कोस थीटा। ओके, कोई केस थर्ड लेते हैं जिसमें हमने क्या लिया था, I equal to तो के लिया था, पर के जब वो not equal to जे है तब हमें मिलेगा I j and I equal to 1/2 del G I I upon del x की पावर जे। ठीक है, कंपेयर करेंगे तो 1 2 and 1 equal to 0 और 2 1 and 2 equal to r square sine theta cos theta. Okay, case 4 लिया था जिसमें हमने दिखाया था कि I not equal to j और जे जो है वो not equal to के, तो उस कंडीशंस में हमें स्पेस का कोई भी फंक्शन जो है यहाँ पर अवेलेबल नहीं होगा। सेकंड काइंड लेते हैं, ये क्रिस्टोफेल सिंबल्स की डेफिनेशंस होती है, उसके अकॉर्डिंग चल रहा है यहाँ पे सारा प्रोसेस। इसमें क्या होगा कि जी आई आई को हम क्या लिख सकते हैं, 1 अपॉन जी आई आई लिख सकते हैं, but we know that Christoffel symbols की डेफिनेशन से आई जे एंड के, जी की पावर आई के equal to I I and j. Okay, but हमें यहाँ पर एक चीज़ जो है वो गिवन है कि जी आई आई जो है वो क्या होगा, sorry G I j not equal to 0। क्यों होगा, क्योंकि आई जो है वो not equal to जे। ठीक है, तो हम रिलेशन को किस तरीके से दिखाएंगे, then the relation may be written as L I J equal to G L L I J and L. Okay, the non-zero components are, non-zero components हमारे क्या हो जाएंगे, 1 2 and 2 equal to G11 2 2 1 equal to minus sine theta cos theta and 2 2 और 1 के लिए अगर मैं बात करूं तो मिलेंगे G22 21 and 2 और ये हो जाएगा हमारे पास कोट थीटा। तो हमारे पास रिमेनिंग जो है वो क्या मिलेगा, 0 मिलेगा।
Remaining 4 will be 0। ठीक है, बाकी जो फंक्शन बच गया वो हमें क्या मिलेगा, 0 मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। अगर कोई भी किसी भी प्रकार की दिक्कत क्वेश्चन में आ रही है तो आप विद टाइम जो है उसका कमेंट कर सकते हैं कि इस टाइम के ऊपर, इस मिनट के ऊपर हमें ये वाली चीज़ जो है वो कंडीशन जो है वो समझ नहीं आई, तो आपको तुरंत बता दिया जाएगा। एज वेल एज मतलब जितनी जल्दी हो सकेगा उतना जल्दी मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए। Thank you so much दोस्तों।